नमस्कार दोस्तों, life sset यूट्यूब चैनल में आप सबका स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करने वाले आधार कार्ड के बारे में। अभी अभी जो रैंसमवेयर के अटैक हो रहे हैं उसके बारे में। अगर आपका आधार कार्ड सिक्योर नहीं तो कैसे आप उसे लॉक करके अपना आधार फिंगर को सिक्योर कर सकते हैं कि आपका जो प्राइवेसी है, जो भी आपकी हिस्ट्री है वो किसी से किसी ने हैक करना पाए, कोई उसे चुरा ना पाए। तो उसे लॉक करने के बाद आप ये उसे अपना आधार कार्ड उससे आप सिक्योर कर सकते हैं और अपना जो ई के वाई सी भी उससे कंप्लीट नहीं कर सकते जब तक आप उसे परमिशन देते नहीं। तो यही जानकारी देने वाला हूँ कि कैसे आप अपना फिंगर जो अपना आधार है उसको सिक्योर रख सकते, उसको लॉक कर सकते। तो उसको लॉक करने के बारे में और अनलॉक करने के बारे में मैं दोनों जानकारी इस वीडियो में आपको देने वाला हूँ। तो सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जो भी हम वीडियो डालते रहेंगे उसका नोटिफिकेशन आपको मिलेगा और जल्दी से जल्दी आप हमारा वीडियो देख पाओगे। तो चलिए हम चलते हैं जो ऑफिशियल वेबसाइट है यू I D I की, जो इस पर आपको आना है। देखिए मैं इसका लिंक आपको दिखा देता हूँ, W W dot U I D A I dot G O V dot in पर आना है। जैसे आप इस पर आते हो तो देखिए कुछ इस तरह से इसका डैशबोर्ड ओपन होगा। डैशबोर्ड ओपन होने के बाद आधार के बारे में आपको यहाँ पर बहुत सारी जानकारी मिलने वाली है। तो आप यहाँ पर आ, आकर देख सकते हैं, आपको बहुत सारी सेवा इसमें मिलने वाली है जो आपके काम की भी हो सकती है। तो आप इस पर आकर देखिए और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि लॉक अनलॉक biometric क्या होता है। तो देखिए दोस्तों क्या होता है, आपका जो फिंगर है उसे आप अगर आप किसी किसी के भी ई के वाई सी करते हो, अपना पैन कार्ड बनाने किसी के बारे में भी आप ई के वाई सी करते हो, अपने बैंक से पैसा निकालने के लिए आधार एनेबल पेमेंट सिस्टम से, तो उससे आप अपना फिंगर रखते हो। तो अगर आपने अपना फिंगर को लॉक कर दिया तो आप जब तक आप उसे परमिशन देंगे नहीं, उसे अनलॉक करोगे नहीं, तब तक आप ई के वाई सी कर पाओगे नहीं। मतलब आपका जो फिंगर है, जो आधार है, जो आपका सिक्योर हो जाएगा, लॉक हो जाएगा। तो उसी के बारे में मैं जानकारी देने वाला हूँ कि कैसे आप उसे लॉक कर सकते हो और अनलॉक कर सकते हो। उसको क्या होता है कि जब भी आप इसे लॉक कर दोगे तो आप किसी से भी ई के वाई सी कर सकते नहीं, आप खुद से भी ई के वाई सी कर सकते नहीं जब तक आप इसे अनलॉक करते नहीं, और कोई भी आपके जो इन्फॉर्मेशन है वो चुरा नहीं पाएगा, हैक कर नहीं पाएगा। तो उसी के इसके लिए आपको इस आधार biometric को लॉक करना होता है। तो चलिए हम आपको दिखा देते हैं। जैसे आप इस पोर्टल पे आते हो तो यहाँ पर आपको आधार सर्विस में लॉक अनलॉक biometric लास्ट में आपको दिखाई दे रहा होगा, तो इस पर आपको क्लिक कर लेना है। तो देखिए यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा लॉक अनलॉक biometric. तो चलिए हम इस पर क्लिक करके इसे जानकारी इससे बात करते हैं। तो चलिए हम इसे ओके कर देते हैं। देखिए जैसे आप इसे ओके कर लेते हो तो ये आपके सामने एक नए पेज पर ओपन होगा। तो चलिए ये ओपन हो रहा है।
और देखिए दोस्तों, ये यहाँ पर ओपन हो गया और ओपन होने के बाद यहाँ पर आपको सबसे पहले कुछ जानकारी देने वाली है। आप इसे अच्छी तरह से पढ़ ले, आपको क्या क्या करना होगा ये सारी जानकारी आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं। अगर आपको इंग्लिश में समझ में नहीं रहे तो आप इसे कॉपी करके गूगल ट्रांसलेट में भी हिंदी से पढ़ सकते हैं और अच्छी तरह से इसको पढ़ लीजिए ताकि आपको आगे कोई प्रॉब्लम ना हो। तो चलिए आपको क्या कर लेना होगा, देखिए यहाँ पर आपको सबसे पहले अपना जो biometric है उसे लॉगिन करना होता है, जो आधार है उसे आपको लॉगिन करना होता है। तो सबसे पहले आप यहाँ पर अपना आधार नंबर डाल दीजिए। तो चलिए हम अपना आधार नंबर यहाँ पर डाल देते हैं। उसके बाद आपको ये सिक्योर कोड यहाँ पर डाल देना है। तो चलिए हम यहाँ पर इसे भी डाल देते हैं। दोनों डालने के बाद आपको सेंड ओटीपी पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर आप अपना आधार नंबर और जो सिक्योर कोड है उसे डाल दीजिए। जैसे आप उसे डालोगे तो जो आपका मोबाइल नंबर है उस पर एक ओटीपी आपके लिए भेज दिया जाएगा। तो चलिए हम यहाँ पर ओटीपी डाल देते हैं जो हमारे मोबाइल पर अभी आएगा। तो आपको थोड़ा वेट करना होगा, तभी आपके जो मोबाइल है उस पर आ जाएगा। तो चलिए हमारे इसमें आ गया, आपको दिखा देते हम। ये देखिए हमारे इस पे आ गया। ये ये डालने के बाद आपको यहाँ पर नीचे लॉगिन कर लेना है। तो चलिए हम यहाँ पर इसे लॉगिन कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमें इसमें लॉगिन हो गया और देखिए ये अभी हमारा जो biometric डिवाइस है अभी लॉक हो जाएगा। मतलब हम जब चाहे इसे, जब आपको ई के वाई सी करना हो, आपके biometric से, आपके फिंगर से कुछ काम करना हो, तभी आप इसे अनलॉक करके जो अपना फिंगर चला सकती है, ई के वाई सी कंप्लीट कर सकते हो। उसके बाद फिर से इसे लॉक कर दे सकते हो और इसके जो इसे लॉक करने के बाद आपको कोई भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, पूरी तरह से सिक्योर हो जाता है। तो चलिए हम इसे यहाँ पर जो ये क्या सिक्योर कोड है यहाँ पर डाल देते हैं। आपको भी यहाँ पर ये पूरी तरह से भर देना है और एनेबल पर क्लिक कर देना है। तो चलिए हम यहाँ पर एनेबल पर क्लिक कर लेते हैं। जैसे आप एनेबल पर क्लिक करते हो तो देखिए congratulation your biometric is lock. तो हमारा जो biometric है वो यहाँ पर लॉक हो, हो गया और आप हम ई के वाई सी करना चाहिए तो भी यहाँ पर ई के वाई सी कर नहीं सकते, किसी भी जगह पर हम यहाँ पर ई के वाई सी कर नहीं सकते। तो आप इसे इसी तरह से लॉक करके जो ई के वाई सी को रोक सकते, अपना आधार उसे सिक्योर बना सकते। आप दोस्तों इसकी बारी आती है कि आप इसे कैसे अनलॉक करें, तो चलिए हम उसके बारे में भी आपको दिखा देते हैं। तो यहाँ पर आपको फिर से वही वेबसाइट पर आना है, U I D I dot G O V dot in पर आना है और यहाँ पर आपको फिर से लॉक अनलॉक पर जाना है। तो चलिए हम यहाँ पर फिर से एक बार जाते हैं और ओके कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, जैसे आप इसे ओके कर लेते हो तो फिर से आपको यहाँ पर लॉगिन कर लो, कर लेना होता है। तो चलिए हम यहाँ पर फिर से एक बार अपना आधार नंबर डाल देते हैं।
आधार नंबर डालने के बाद ये सिक्योर कोड डाल देते हैं फिर से एक बार और सेंड ओटीपी पर क्लिक कर देते हैं। देखिए जैसे आप सेंड ओटीपी पर क्लिक करते हो तो आपके पास फिर से एक बार ओटीपी भेज दिया जाएगा। देखिए दोस्तों, हमारे इसमें ओटीपी फिर से एक बार भेज दिया जा रहा है। तो चलिए हमारे पास हमारे मोबाइल पे आ गया हमारा ओटीपी। तो यहाँ पर हम इसे डाल देते हैं और लॉगिन कर लेते हैं। तो आपको सबसे पहले इसे लॉगिन कर लेना है। तो चलिए हम हमारे यहाँ पर लॉगिन हो गया और देखिए यहाँ पर हमें क्या दिखा रहा है कि enable biometric lock in your Aadhaar. हमारा जो biometric है उसे हम अनलॉक भी कर सकते हैं। तो इसी तरह से आपको एक बार अनलॉक कर दिया तो उसी तरह से आपको फिर से उसी स्टेप बाय स्टेप से आप इसे अनलॉक कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आ, आगे का स्टेप जो है वो देखिए, यहाँ पर आप अगर अनलॉक पर क्लिक करते हो तो क्या होगा कि आपका जो आधार कार्ड है वो दस मिनट के लिए अनलॉक हो जाएगा जब तक आप ई के वाई सी कर पाओगे। तो उतने टाइम के लिए अनलॉक हो जाएगा और उसके बाद फिर से ये लॉक हो जाएगा। तो आपको अगर ई के वाई सी करनी है तो आपको इसी तरह से इसे लॉगिन करके अनलॉक कर देना है और 10 मिनट के लिए आप इसे अनलॉक कर पाएंगे और जो अपना ई के वाई सी कंप्लीट कर पाएंगे। उसके बाद आप ये फिर से अपने आप लॉक हो जाएगा। तो आप इसे अनलॉक करके भी कर सकते हैं। अगर आप इसे डायरेक्टली बंद करना चाहते हैं, आपको इसे पूरी तरह से बंद कर देना है तो आपको क्या करना होता है, तो देखिए यहाँ पर आपको जो सिक्योर कोड है यहाँ पर डाल देना होता है। तो चलिए हम यहाँ पर डाल देते हैं। उसके बाद आपको डिसेबल पर क्लिक कर देना होता है। जैसे आप डिसेबल पर क्लिक करते हो तो जो आपका आधार है वो पूरी तरह से अनलॉक कर दिया जाएगा, बंद कर दिया जाएगा, मतलब अनलॉक हो जाएगा। तो इसी तरह से आप इसे लॉक और अनलॉक कर सकते हो और अपना जो आधार कार्ड है उसे सिक्योर रख सकते हो। तो दोस्तों यही थी इस वीडियो में जानकारी। आपको अगर कुछ सवाल है तो हमें कमेंट कर दीजिए और वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।